हलो और वेल्कम फ्रेंट्स आज की ये वीडियो गूगल सीट की है और गूगल सीट में आज हम सीखेंगे मर्ज के बारे में दो तरग की मर्जी होती है गूगल सीट में पहली होती है वर्टिकली दूसरी होती है होरिजॉंटल तो हम दोनों ही सीखेंगे दोनों ही जानेंगे तो यह merge cells में यहां दिया हुए merge all अगर हम इन सब को merge कर देते हैं एक बार फिर से देख लिए यह data क्या क्या है यह data आपको दिख रहा है अब हम क्या करेंगे इन सब को merge करेंगे तो यह जो top में है left side में top में जो दिया हुआ है value वही value इसमें बच जाएगी the top left most value merge anyway तो ओके जैसे ही करेंगे तो आपके पस केवल 5 बचेगा क्योंकि 5 ही top left में 3 ठीक है हम इसको undo कर लेते है ctrl z करके और फिर अगर हम केवल vertically merge करें vertically merge करें तब क्या होगा तो vertically और horizontally सब करके देख लेते हैं तो यहाँ पर format tab पे चलते हैं और इस बार हम चलते हैं merge sales पर और merge vertically दिया हुआ है क्योंकि अपने vertically selection में लिया हुआ है तो यहाँ से merge vertically पर क्लिक करेंगे तो vertical merge करने पर क्या होगा यह कह रहा है merging sales will preserve the top left most value merge anyway तो इसमें भी 5 भी आपको देखने को मिलेगा क्योंकि यहाँ पर देख सकते हैं उपर 5 है तो यह 5 आपको देखने को मिलेगा अब फिर मैं क्या करता हूँ इसको unmerge कर देता हूँ unmerge आप यहाँ से भी जाके कर सकते हैं format tab में और यहाँ पर आपको merge sales जो दिखाई पढ़ आ है इसको आप यहाँ पर जब जाएंगे जब इसको merge कर देंगे जैसे यहाँ पर मैं क्या करता हूँ यहाँ पर भी कोई value लिख लेता हूँ ठीक है और यहाँ पर कुछ अलग value मैं इस बार type करता हूँ 90 कर लेता हूँ इस बार हम क्या करते हैं horizontally merge करते हैं तो यह हो गया horizontal merge तो इन दोनों को select किया हमने और यहाँ से format tab पे गए और फिर merge cells पे गए और यह देखिए merge horizontally highlight होने लगा तो यह बस merge horizontally पे click कर दीजे आपके पस value कौन सी बचेगी यहाँ पर 5P बचेगा देखिए यह क्या लिखा हूँ है आई होग के बाद समझ में आई होगी की कैसे यह आ रहा है तो यहाँ से इसको horizontally merge करते हैं तो आप देखिएंगे आपके पास किवल 90 बचा हुआ है तो आई होग के बाद समझ में आई होगी यह merging कैसे होती है और किस menu में होती है तो अगर वीडियो पसंद आये तो से share करें Thank you for watching this video